मेरे मित्रों, मेरे दर्शकों, narad tv के आज ये तीसरा एपिसोड है. आज आपको एक ऐसी कहानी बताऊंगा जिसे सुनकर के आपको आश्चर्य होगा. सुबह सुबह मैं जल्दी उठता था, पूजा पाठ हमारा 7 बजे समाप्त हो जाता था. एक लड़का चढ़ करके सीढ़ियों से हमारे रूम के पास आया, हमको गुड मॉर्निंग किया, पैर छू के प्रणाम किया. बोले बेटा क्या बात है, कौन हो, कहाँ से आए हो? बोला मेरा सर नाम rajendra jain है, मैं बंबई से आ रहा हूँ, मुझे रविंद्र जैन जी ने भेजा है. बोला बेटा मैं प्रोडक्शन में काम नहीं करता हूँ, मैं एक्टर हूँ, प्रोडक्शन के कांति भंडारे विजय काबिश है. बोले नहीं सर, ये लेटर में आपका नाम लिखा हुआ है कि ramayan के जामवंत राजशेखर से मिलना, वो तुम्हें गाइड करेगा. बोला गाइड करेगा मतलब? बोला सर एक्चुअल में बेसिकली सिंगर हूँ. तो बोला बेटा सिंगर हो तो सागर साहब से मिलो ना, उनके लड़के हैं आनंद सागर, मोती सागर, प्रेम सागर. बोले नहीं सर, आप पहले मेरी बात सुन लीजिए. तो सारी बात बताया. बोला सर मेरी कास्टिंग सागर साहब ने किया है, काल नेमी जो राक्षस होता है, जो हनुमान जी को भ्रमित करता है, वो करेक्टर करने के लिए मैं आया हूं और मैं सिंगर हूं, मैं ही गाया हूं, वही गाना मेरे ऊपर फिल्माया जाएगा. मैं तो खुश हो गया, उसको ले गया, नाश्ता कराया. नाश्ता कराने के बाद कांति भंडारे से मिलाया, उसको रूम दिया गया, उसका मेकअप किया गया. सागर साहब आए, मैं भी कौतूहलवश स्टूडियो में गया. जब यानी कि गाना जो रिकॉर्ड करके आया बजने लगा तो धारा प्रवाह ऐसा नहीं लग रहा था कि ये गाने पर ऐसा लग रहा था रियल, अभी ये लाइव गा रहा है, इतना बढ़िया किया था वो.
तू क्यों चिंता करता है, जो करना है सो राम करे, जो करना है सो राम करे। राम लखन के जीवन में, राम लखन के जीवन में कभी होगा नहीं अंधेरा रे। जानो है बड़ी दूर बटेऊ, कर ले रैन बसेरा रे।
इस समय वो नहीं है, उनकी मौत हो चुकी है. भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, जहां सुन रहे, जहां भी हों, हमें आशीर्वाद दे. लेकिन इस एपिसोड को आप लोग अवश्य लाइक कीजिएगा, साझा कीजिएगा. इसी प्रकार से हम आपका मनोरंजन करते रहेंगे. धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री राम.